मैं अरिंदम, मेरा वीडियो में आपका स्वागत है। देखिए H D F C bank recently launch किया यूपीआई से यूपीआई से क्रेडिट कार्ड को लिंक। तो ये जो यूपीआई से क्रेडिट कार्ड लिंक है, ये क्या सभी को करना पड़ेगा जिसके पास H D F C bank का क्रेडिट कार्ड है? नहीं तो नहीं तो नहीं करना पड़ेगा, क्या है? और अगर इसको लिंक भी कर लेंगे तो कोई ट्रिक, ऐसा कोई ट्रिक है जिसको हम लोग यूज़ कर पाएंगे जिससे हम लोगों को फ़ायदा हो जाए? सारी जो आपका जो सारी क्वेश्चन है उसका आंसर मैं इस वीडियो में दे दूंगा। पहले आप देख लीजिए कैसे आपको लिंक करना है, ठीक है। H D F C credit card से कैसे आपको यूपीआई लिंक करना है, इसके लिए आपको डाउनलोड करना है भीम यूपीआई। उसके बाद आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करना है। उसके बाद देखिए अभी क्या करना होगा, अभी देखिए यहाँ पे इस तरह इंटरफेस होगा। इसके बाद प्रोसीड में आप क्लिक कर दीजिए। जो आपके पास जो नंबर है लिंक, मतलब कि जो नंबर आपका क्रेडिट कार्ड में है वही नंबर इसको सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद वेरीफाई कर लीजिए, तब देखेंगे इस तरह एक इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद link on Bhim RuPay credit card, आपको पता है जो H D F C bank का और किसी भी बैंक अगर उसको आप यूपीआई से लिंक करना हो करना चाहते हो तो आपका जो कार्ड है वो रुपे वेरिएंट होना चाहिए। मतलब कि अगर रुपे कार्ड नहीं है तो आप लिंक नहीं कर पाएंगे। तो रुपे कार्ड आपके पास होना चाहिए, अगर नहीं है उसका भी ट्रिक है, मैं बता दूंगा। आप वीडियो का अंत तक देखिए, सारी क्लियर होगा और ट्रिक भी मैं बता दूंगा। उसके बाद लिंक भी भीम यूपीआई पे क्लिक कर दीजिए। अभी देखेंगे रिसेंटली H D F C bank आ गया है यहाँ पे। तो H D F C bank और कौन कौन सा बैंक है, Indian bank, Punjab national bank, union bank, इस क्रेडिट कार्ड को आप यहाँ पे लिंक कर पाएंगे। तो H D F C bank को आप सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपका जो लिंक है वो ऐसे लिंक हो जाएगा। ये तो कैसे लिंक आपको करना है, अभी इसका फ़ायदा क्या है। देखिए फ़ायदा जो है, अगर आपके पास ये H D F C bank का अगर नहीं है तो आप एक काम कर सकते हो कि कौन कौन सा कार्ड है वो आप देख लीजिए। ये जो एच डी एफ सी का कार्ड है, सॉरी ये जो कार्ड है ना, इस कार्ड को आप आसानी से रुपये वेरिएंट में ले पाएंगे। अगर मतलब कि कहने का मतलब, अगर मान लीजिए आपके पास बिजनेस रिगलिया नहीं तो रिगलिया नहीं तो मनी बैग कुछ भी कार्ड है, वो वीज़ा या मास्टर पे है, तो आप एक काम कर पाएंगे, आप कस्टमर केयर को बा, से बात कीजिए कि सर मुझे कार्ड चाहिए कि रुपये वेरिएंट में, तो आपको वो रुपये में दे देंगे। मतलब कि वीज़ा अगर है आपके पास वो आसानी से आप रुपये कर पाएंगे। तो अभी आप बात करेंगे कि सर रुपये में कन्वर्ट करके फ़ायदा क्या होगा, और ये जो लिंक अगर मैं यूपीआई से लिंक भी कर देंगे कर देंगे तो उसमें फ़ायदा क्या है वो मुझे बताइए। देखिए फ़ायदा है, एक फ़ायदा जो फास्ट फ़ायदा है कि आपको कार्ड कहाँ पे भी कैरी नहीं करना है, सिर्फ आप मर्चेंट जो क्यूआर कोड मिलता है उसको आप स्कैन करेंगे तो आपका डायरेक्ट पेमेंट हो जाएगा। मगर इसमें एक नुकसान भी है। आप क्या नुकसान है वो पहले आप जान लीजिए। जो पेमेंट आप H D F C bank card U P I से भाया करेंगे क्यू आर कोड, उसमें आपको एक भी कैशबैक नहीं मिलेगा, मतलब कि कैशबैक या रिवार्ड कुछ भी नहीं मिलेगा। ठीक है, ये एक बहुत ही डाउन साइड है। लिंक तो आप कर देंगे मगर पेमेंट भी कर देंगे, मगर उसमें आपको कैशबैक भी नहीं मिलेगा और आपका रिवार्ड पॉइंट भी नहीं मिलेगा। मगर फ़ायदा क्या है, ट्रिक है। अगर आप एक ट्रिक आजमाएंगे तो आपको बहुत ही बढ़िया होगा। आप अभी आपको तो पता है, अगर आप मर्चेंट के थ्रू कोई भी क्यूआर कोड आपके पास है, मान लीजिए वो अमेज़न का हो, अमेज़न का तो ऑनलाइन ही हो जाता है फ्री ते, अगर नहीं तो आपके पास अगर पेटीएम का हो, नहीं तो आपके पास अगर भारत पे का हो, कुछ भी क्यूआर कोड अगर है और मर्चेंट वेरीफाइड है, उस क्यूआर कोड को अगर आप स्कैन करेंगे तो आसानी से Credit Card to bank कर पाएंगे बिल्कुल फ्री में। मतलब कि यूपीआई से आप जस्ट वो क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे, पेमेंट कर देंगे, तो आपका hdfc bank का जो Credit Card है उससे आपका बैंक पे फ्री ऑफ कॉस्ट, इसके लिए एक भी रुपये नहीं लगेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में बैंक में चला जाएगा। यही एक फ़ायदा है। मतलब कि कहने का मतलब एक फ़ायदा तो हो गया कि आपको कार्ड कैरी नहीं करना है, दूसरा फ़ायदा हो जाएगा कि Credit Card to bank भी आप कर पाएंगे। मगर एक डाउन साइड जो मैंने अभी आपको बताया वो मुझे डाउन साइड लगा। तो यही था, एक नया अपडेट आया, सोचा कि मैं आपसे शेयर कर दूं। यही था आज का अपडेट के आप Credit Card से आप, आप जो लिंक का फैसिलिटी वो hdfc bank आप लोगों के लिए लेके आया। तो धीरे धीरे और भी बैंक आएगा, इसके बाद I C I C I, S B I सारे आ जाएगा। और रुपे वेरिएंट अगर आपके पास नहीं है तो आप ले सकते हो, अगर इस यही लिस्ट में अगर आपके पास कोई Credit Card है। तो यही था एक छोटा सा अपडेट। दे, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।